हेलो गैस वेलकम बैक टू एस आटो मोटिस तो गैस इस वीडियो आपकर करने वाले है ताटो मोटिस की एल्ट्रोस को उनकी ही ट्यागो के साथ में और यह कंपैसर रहने वाला है इन दोनों कास के टॉप एंड वेरिंग्स की बीच तो गैस चैनल को सब्सक्राइब करें और जरूरी सप्रेस करें त्योंकि मैं लेक आता हूं ऐसी इंडिटिल वीडियो तो गैस लेस्ट अपरेशन सबसे पहले बात करते हैं दोनों के डामेंशन के बारे में गैस एल्ट्रोस की लाइन ट्यागो से ट्यागो से शेवन्टीड अब्स यादा लिकिन ट्यागो की जो की एल्ट्रोस में भी देखने के लिए मिल जाता है यह 1.2 लिट्र का 3 सिलिंडर पेट्रोल इंजन है जो 86 PS की पावर 113 अनम का टॉल जनर करता है त्यागो में आपको 0.824 कम पेल का जादा मालेज वी मिल जाता है जिसके साथ में आपको मैंनोल और आटोमेटिक दोनों मिल जाते हैं जब के अल्ट्रोस में मिल जाता है चाये डीतल हो प्यट्रोल या पेट्रोल टियागो में अभी कोई इंजन अब लेकिन ऐगैब लेकिन लेकर अच्जा में आपको 1.5 literally का 4 सीलेंडr पेट्रोल इंजल इंजन मिल जाता है जो की 90 PS की पावर 200 अनम का टॉरी इसने अपको 22 Quiz मैलिज काम मैलेज मेलेज के बात करे तो इसमे श्मेको 25.10 कि मैलेक explaining comfort and convenience के बारे मैं सबसे पहले बात करें लगरे में वाले इन फीचे में मिलते है तियागो मिन श्ड को Tiago में rear doors भी मिलता है rain sensing wipers इसके साथ cruise control color TFT digital instrument class Tiago में digital speedometer umbrella holders on front doors 7 inch desktop floating touchscreen Tiago में AC vents के नीचे मिलती है projector headlamps with LED DRL पुरानी Tiago में projector headlamps थे लिके नवापको किसी variant में नहीं मिलती है ideal start stop micro hybrid technology 90 degree opening doors ये कोई खास feature तो नहीं है rear fog lamps जैसे ये features है जो आपको Altros में देखने के लिए मिल जाते हैं लेकिन Tiago में नहीं देखने के मिलते हैं अब उन features के बारे में बात करते हैं जो आपको Tiago में मिल जाते हैं लेकिन Altros में नहीं मिल पाते हैं body color DC vents with chrome insert Altros में black and gray LED blinkers on over RVM Altros में आपको fender में मिलते हैं auto drown driver side window तो बस यही कुछ वो features हैं जो आपको Tiago में देखने के लिए मिल जाते हैं लेकिन Altros में नहीं मिल पाते हैं safety features के बात करते हैं शुरू करते हैं Altros इसमें आपको maximum safety features के नाम है anti-lock braking system electronic brake distribution dual front airbags corner stability control seat belt reminder seat belt pretension with force limiter speed sensing auto door locks and unlock immobilizers और इसी के सास्थ जत ISOFIX styled seats और day night IRM जैसे safety features मिल जाते हैं और global end cap में अपने नए platform और safety features की वैसे 5 star safety rating score किया है जब कि Tiago ने 4 star score कर रहा है जो कि बुरा नहीं है तो Tiago के safety features के बारे में बात करें तो इसमें आपको anti-lock braking system electronic brake distribution dual airbags seatbelt pretensioner with force limiter seatbelt reminder day night IRVM speed sensing auto door lock and unlock immobilizers impact sensing auto door lock and unlock corner stability control और ISOFIX styled seat जैसे safety features मिल जाते हैं ज़री अब बात करते हैं बाकी बच्छी हुजी चीसों के बारे में जैसे की वारंटी ओफर Tiago में आपको 2 years या फिर 75,000 km तक का वारंटी ओफर मिल जाता है जिसको आप extend करवा सकते हैं 3rd or 4th year तक वहीं एल्ट्रोस में भी आपको same warranty ओफर मिलता है जिसे आप extend करवा सकते हैं 3rd or 4th year तक चलिए प्रैजस के बारे में बात करते हैं Tiago आपको 4.60 lakh से शुरू होकर Top variant 6.60 lakh तक मिल जाता है जबकि एल्ट्रोस 5.29 से शुरू होकर 9.29 lakh की मिल जाती है वीडियो का लाइक करे शेर करे सब्स्राब करे थैंक्स वो वाचिंग